सीधे आपको लखनों लिये चलेंगे जो आउत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री हो क्या अधितनार्थ प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं सुनाते आपको मुझे प्रसंता है कि उत्तर प्रदेश विधान मंडल पिछले पांच-छे वर्सों के अंदर लोगतंत्र के एक महत्वपूर्ण स्थम्ब के रूप में अपनी सकारात्मक चर्चा के लिए जाना जा रहा है सकारात्मक मुद्दों पर विकास से जड़ेवे मुद्दों पर हर मान्य सदस्य अपनी बात को सदन में रखने के लिए उत्षुक दिखाई देता है और मैं इस उसर पर अपने पिपक्सी मित्रों से भी इस बारे में अपील करूँगा कि जो मानने सदस्यों की भावनाएं हैं उसे दली सीमाओं से अलग हट करके प्रदेश के विकास के लिए विधान सवहा या विधान परिशत को हमें एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र बनाने किया उसकता है और उस दिश से यह सत्र हमारे ले बहुत महत्वपूर्ण सत्र होगा राजयपाल जी के विभासन पर चर्चा होगी उसका जवाब भी सरकार की तरब से जाएगा बजट पर चर्चा होगी मानने सदस्यों को अपनी राए इन दोनों महत्वपूर्ण मुत्तों पर और अंदान मांगों पर रखने का उसर प्राप्त होगा इसके लावा अपने अपनी विधान सवहा छेत्र से जुड़े वे या प्रदेश के विकास से जुड़ी भी महत्वपूर्ण बातों को सदन के समक्स रखने का भी औसर मानने सदस्यों को प्राप्त होगा मुझे विश्वास है कि जो एक सकारात्मक माहूल पर देश के बारे में बना है देश में दुनिया में उस सकारात्मक माहूल का लाव विरोधी दल भी लेकर के एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र विधान मंडल को बनाने में अपना योगदान देंगे हमने कल भी दलिय नेताओं की बैठक में इस बारे में बहुत पस्पस टूप से कहा है कि सरकार हर विधान मंडल की कारवाई का हिस्सा बनने वाले हर मुद्वे पर चर्चा के लिए भी तयार है और उसका जो तथ्यपरक और सही चानकारी होगी उसको सदन के समक्स रखने और मानने सदस्यों को उगद कराने के लिए फूरी तरह तयार है मैं एक बार फिर से उत्तरप्रदेश विधान मंडल की वर्स तौजार चौबीस के सत्रप सुभारंब के उसर पर सभी मानने सदस्यों को इर्दै से स्वागत करता हूँ उन्हें उत्तरप्रदेश विधान मंडल की कारवाई को सुचारू और नियमसंगत तरीके से आगे बढ़ाने के लिए उन सब का अववान करता हूँ लोकतंत्र के उन मुल्यों और आदर्सों के अंडूप सत्र की कारवाई को प्रभावी डंग से आगे बढ़ाने मैं उनके सकारत्मक योगदान की भी अप्रिक्सा रखता हूँ और उत्तरप्रदेश ने आदर्णिय प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन में 22 जनवरी 2024 को अयोत्या में प्रवुश्री रामलला के 500 वर्सों के उप्रांद एक लंबे अंत्राल के उप्रांद भब्य प्रांद प्रतिष्टा समारों की सकुसलु संपन्न होने और प्रतिजिन लाखों की संख्या में सरदालु जनों का अयोत्या धाम में आगमन